Hello everyone and welcome to Chetan Bharat Learning. जैसा कि हमें पता है हरियाणा HCS के फॉर्म्स अब भरने शुरू हो चुके हैं। बहुत सारे बच्चों ने फॉर्म फिल करने शुरू भी किए हैं, लेकिन बहुत सारे इश्यूज हैं जो कि फेस किए जा रहे हैं by different individuals. For example, domicile certificate चाहिए कि नहीं चाहिए है, और अगर चाहिए है तो कौन से साल का चाहिए है। कास्ट सर्टिफिकेट, EWS certificate कौन से साल तक के लिए वैलिड है, कब उनको हमें री इशू करवाना है। तो ये सब जो इश्यूज हैं इनको हम डिस्कस करेंगे और हम देख लेते हैं कि कैसे आपने फॉर्म को फिल करना है और किस कॉलम में आपने क्या चीज़ें लिखनी है। शुरू करेंगे। आपने सबसे पहले करना है गूगल। गूगल पर आप लिखेंगे HPSC, उनके जाएंगे ऑफिशियल साइट के ऊपर। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप जाएंगे इस पर एडवर्टाइजमेंट वाले ऑप्शन के ऊपर, यहाँ हमने क्लिक किया और उसके बाद आपको जो थर्ड ऑप्शन है क्लिक here to apply, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। Advertisement number 11 of 2023 Haryana executive branch and allied services 2022, इसको आप फिल करेंगे। जब आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो फिर खुलेगा आपके सामने ये वाला फॉर्म, जिसमें आपने करना है न्यू रजिस्ट्रेशन। अगर आपने ऑलरेडी रजिस्टर किया हुआ है तो आपके पास लॉगिन आईडी और पासवर्ड तो होगा। अगर आपने कुछ चेंजेस करने हैं, फॉर्म बीच में आधा छोड़ दिया है, तो उसके रिगार्डिंग आप करेंगे लॉगिन। लेकिन अगर आप पहली बार फॉर्म फिल करने जा रहे हैं then you will do new registration. इसके ऊपर क्लिक करने के बाद खुलता है ये वाला फॉर्म, जिसमें आपका नाम, आपकी nationality, are you domicile of Haryana. देखो, अगर आप हरियाणा के रहने वाले हैं तो तो आप लिखेंगे इसमें यस, और अगर नहीं रहने वाले हैं तो लिखेंगे नो। ये तो हमें पता है सभी को। लेकिन अगर आप हरियाणा में रहते हैं तो आपके पास दो चीज़ें होनी चाहिए। फर्स्ट, हरियाणा का डोमिसाइल सर्टिफिकेट कि आप यहीं पर ही रहते हैं, आपका जन्म भी यहीं पर ही हुआ है, दोनों में से कोई एक भी केस। दूसरा, आपके पास हो एक पीपीपी आईडी, परिवार पहचान पत्र आईडी। तो वो बेसिकली क्या है, दोनों अलग अलग डॉक्यूमेंट है। ये जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट है बेसिकली वो बनता है एक इंडिविजुअल का, जो पीपीपी आईडी है वो बनती है पूरी फैमिली की। फॉर एग्जाम्पल, किसी फैमिली में पांच लोग रहते हैं, हस्बैंड वाइफ और तीन बच्चे हैं, जिसमें से एक लड़की है जिनकी शादी हो चुकी है। तो अब उस फैमिली जो फैमिली की जो आईडी बनेगी उसमें सिर्फ चार लोगों का नाम होगा। वो जो लड़की जिसकी शादी हो गई है उसका नाम जुड़ेगा हरियाणा के दूसरी फैमिली के साथ जहाँ पर उसकी शादी हुई है, तो वो बनता है पूरी फैमिली का। तो दोनों सर्टिफिकेट हम लोगों को चाहिए हैं। और अगर आप हरियाणा में रहते हैं तो आप अगर इस पर यस करते हैं तो नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपके पास पीपीपी आईडी। तो जो सेकंड डॉक्यूमेंट मैंने आपको बताया पीपीपी परिवार पहचान पत्र, उसकी जो आईडी है वो आप लिखेंगे यहाँ पर। जो आपके पास सर्टिफिकेट होगा ना तो उसमें आईडी जो है बिल्कुल टॉप पर लिखी होती है, तो उसको आपने बस यहाँ पर लिखना है।
ये हमें क्लैरिटी हो गई है। फिर हम आते हैं to which category you belong या जेंडर, इसमें आपने जितनी भी स्पेसिफिकेशंस हैं वो फिल करेंगे। दूसरी चीज़ इसमें ये भी मैं बता देती हूँ कि जो पर्सन हरियाणा से हरियाणा में नहीं रहता है या फिर हरियाणा का डोमिसाइल सर्टिफिकेट उसके पास नहीं है, वो किसी भी पोस्ट के लिए रिजर्वेशन के लिए एलिजिबल नहीं होगा। वो सिर्फ कम्पीट करेगा या करेगी फॉर जनरल कैटेगरी की सीट्स। तो अगर आप यूपी और पंजाब से हैं और आपने हरियाणा का ये फॉर्म फिल करना है तो आपको सिर्फ जो जनरल कैटेगरीज में सीट्स हैं उनके ऊपर ही फाइट करने का मौका मिलेगा। कोई ईडब्ल्यूएस या कोई और जो कैटेगरीज रिजर्वेशन की उनका आप लाभ नहीं उठा सकते। तो ये हमें क्लियर हो गया है। दूसरा फिर इसमें है कि क्या आप पहले से ही हरियाणा गवर्नमेंट में काम कर रहे हैं या फिर आपने काम किया है एडहॉक बेसिस पर, वर्क वेजेस पर, डेली वेजेस पर। तो अगर यस है तो आप यस करेंगे और जो स्पेसिफिकेशंस मांगी जाएंगी कि आपने कब ज्वाइन किया था, कब आपने रिजाइन किया, कितने साल हो गए हैं आपकी सर्विस को, तो वो आपने सब चीज़ें फिल करनी होंगी। फिर है आपका are you an employee of Haryana government, high court या एनी सबॉर्डिनेट कोर्ट। देखो ये जो ऑप्शन है वो तो है सिर्फ और सिर्फ आपके एडहॉक बेसिस वालों का, ये है आपका रेगुलर बेसिस वालों का जो हरियाणा गवर्नमेंट के अंडर काम कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल कोई भी कॉरपोरेशन में काम कर रहे हैं या फिर किसी डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं, हाई कोर्ट या सबॉर्डिनेट कोर्ट, इन सब में जो काम करेंगे उनके लिए अलग ही कॉलम है। ये अलग अलग क्यों है मैं बताऊंगी अभी, क्योंकि जो रिलैक्सेशन ऑफ एज है इसमें दोनों में अलग अलग चीज़ें हैं। तो इसको आप फिल कीजिए। उसके बाद खुलता है आपके पास यही वाला फॉर्म, नीचे आते हैं इसमें, तो इसमें पूछा हुआ है कि are you a person with benchmark disability of Haryana with at least forty percent disability. तो अगर आपके पास सर्टिफिकेट है वो वाला तो आप इसमें यस करेंगे और जो भी स्पेसिफिकेशन मांगी जाएंगी उसके आगे आपके सर्टिफिकेट में वो चीज़ें लिखी होंगी, वो आपने फिल करनी है। फिर हम आते हैं आगे ex service man of Haryana details कि आप मान लीजिए आर्मी, नेवी या एयरफोर्स रिटायर होकर आए हैं और आपके पास ई एस एम सर्टिफिकेट है एक्स सर्विस मैन का। अगर आप इस फॉर्म को फिल करते हैं तो यू आर एलिजिबल, आपके पास सर्टिफिकेट भी होगा। मान लीजिए कि आप इसके ऊपर इस सर्टिफिकेट के थ्रू कम्पीट नहीं करना चाहते, तो आप कम्पीट कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ जनरल कैटेगरी की सीट्स के लिए। आप ये चाहते हैं कि मैं फॉर्म भर ही नहीं रहा, तो आप अपने किसी बच्चे को ये जो बेनिफिट है वो देना चाहते हैं, तो अप टू वन चाइल्ड तक आप ये बेनिफिट जो है उनको प्रोवाइड कर सकते हैं। वो जो पर्सन होगा वो ई एस एम सर्टिफिकेट के अंतर्गत उन सभी सीट्स के ऊपर लड़ेगा जो कि ई एस एम के लिए रिजर्व्ड हैं। और अगर प्रीलिम्स, मेंस या इंटरव्यू इन तीनों में से फाइनल लिस्ट में जब उसका नाम आता है, अगर उसने तीनों स्टेजेस पर कभी भी ई एस एम सर्टिफिकेट का लाभ नहीं उठाया है, हमेशा उसके नंबर जनरल कैटेगरी से ऊपर ही रहे हैं, तो वो जनरल कैटेगरी में ही काउंट होगा।
तो एक तो ये क्लियर हमें रखना है, तो इसमें डिटेल्स आप लोगों ने भरनी है सारी। फिर डेट ऑफ बर्थ है, आपकी ईमेल एड्रेस है, मोबाइल नंबर है, ये आप फिल करेंगे। जब आप फिल करेंगे तो आपके पास आएगा ओटीपी फॉर मोबाइल भी और ओटीपी फॉर ईमेल भी। इसको आप फिल करिए, इससे क्या होगा, आपका जो प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन है वो हो जाएगा। उसके बाद मदर्स नेम, फादर्स नेम कि क्या आपको कभी HPSC, यूपीएससी से डी बार किया गया है फ्रॉम और एनी अदर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से, तो उसमें आपने ये नो करना है। Are you a child और grand child of freedom fighter of Haryana, तो इन सब में जो भी आपकी एलिजिबिलिटी है, जो भी आपकी स्पेसिफिकेशंस है वो आपने फिल करनी है। उसके आगे हम चलते हैं, एड्रेस आपने फिल करना है, यहाँ पर कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस फिल करना है, सेम एज परमानेंट एड्रेस करना है तो उसको भी आप simple as it is tick मार देना। फिर बात आती है बैंक अकाउंट डिटेल्स की। फॉर एग्जांपल आपने फॉर्म की जो फीस है वो भरी होगी, बाय चांस अगर वो रिफंड करवानी होती है तो फिर आपके किस अकाउंट में वो पैसे आएंगे उसकी डिटेल्स हैं बेसिकली, इसको आप फिल कीजिए। फिर आते हैं पोस्ट प्रेफरेंस के ऊपर। देखो टोटल ट्वेल्व टाइप्स ऑफ पोस्ट हैं, एसडीएम है, dsp है, ट्रैफिक मैनेजर है, ए क्लास तहसीलदार है, ईटीओ है, असिस्टेंट ईटीओ है। ये पोस्ट प्रेफरेंस जो है ये आपने अपने हिसाब से भरनी है। फॉर एग्जाम्पल किसी भी बच्चे को dsp बनना है तो वो dsp फर्स्ट प्रेफरेंस पर रखे, एसडीएम सेकंड पर आ जाए। किसी को अगर बनना ही टैक्सेशन ऑफिसर है तो वो फर्स्ट प्रेफरेंस पर उसको भर दे। तो ये जो पोस्ट प्रेफरेंस है ये आपने अपने हिसाब से भरनी है। ऐसा कुछ नहीं है कि कौन सी पोस्ट ज़्यादा अच्छी है या ज़्यादा उसमें पर्क्स या प्रिविलेजेस हैं। ये आपको एसडीएम और dsp के बाद जितनी पोस्ट वगैरह होती है उनका हल्का सा रिसर्च करना है कि क्या इनके काम होते हैं, क्या बेसिकली ये करते हैं पूरे दिन में। तो उसके हिसाब से आपने अपनी अपनी इच्छा के अनुसार, अपनी प्रेफरेंस के अनुसार जो है इन सबको फिल करना है। बहुत सारे बच्चों ने क्या किया है, ट्वेल्व जो पोस्ट है उनमें से सिर्फ ये ग्यारह पोस्ट को फिल किया है, ट्वेल्व को उन्होंने फिल नहीं किया। अगर फिल भी किया है तो बाय चांस वो कट हो गया है, तो जब लास्ट में वो अल्टीमेटली फॉर्म को सबमिट करते हैं तो वो दिखाता है स्टेटस इनकम्प्लीट। तो आप दोबारा से जो फॉर्म को देखेंगे कि क्या इनकम्प्लीट रह गया, तो उसमें ये भी देख लेना एक बार कि क्या जो ट्वेल्थ पोस्ट थी वो फिल की गई है कि नहीं की गई है। कई दो बच्चों का इस तरीके से एक इशू आया था, तो हमने देखा कि ये इशू भी आ रहा है, तो इसको भी आप थोड़ा ध्यान से करिएगा। टोटल ट्वेल्व की ट्वेल्व पोस्ट जो है आपने फिल करनी है। फिर बात आती है अगली उस पर जहां पर आपकी फिजिकल डिटेल्स मांगी गई हैं, जिसमें आपने अपनी हाइट फिल करनी है, चेस्ट एक्सपैंडेड और चेस्ट अनएक्सपैंडेड को फिल करना है। जो मेल्स हैं उनके अकॉर्डिंग आप फिल कीजिएगा, जो फीमेल्स हैं उनके लिए ये जो दो कॉलम हैं ये एन ए आप लिख सकते हैं, इसमें नॉट एप्लीकेबल। स्पेसिफिकेशंस दी हुई हैं प्रॉपर नोटिफिकेशन में कि एन ए आप फिल कर दीजिए। फिर आपने अपना ऑप्शनल भी यहीं पर चूज़ करना है। सोशोलॉजी लेनी है, पी एस आई आर लेना है, एंथ्रो लेनी है या मैथ्स, फिजिक्स, जो भी आपने ऑप्शन लेना है। अगर आपने एक बार इसको फिल कर दिया है तो मेंस में आपको वही ऑप्शनल से पेपर लिखना पड़ेगा और उसके बाद आप उसको चेंज नहीं कर सकते। तो बहुत ध्यान से चूज़ कीजिएगा अपना ये ऑप्शनल और उसको फिल कीजिएगा।
इसके बाद आप इसको सबमिट करते हैं तो फिर आता है आपकी ये एजुकेशनल डिटेल्स, जिसमें टेंथ, ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन की डिटेल्स आपसे मांगी हुई हैं, जिसमें आपका यूनिवर्सिटी का नाम, इंस्टीट्यूट का नाम, बोर्ड का नाम, सब्जेक्ट्स आपसे पूछे हुए हैं, आपकी परसेंटेजेस पूछी हुई हैं, ईयर ऑफ पासिंग पूछा हुआ है। और साथ में दो चीज़ें हैं इसमें, एक तो है इसमें सर्टिफिकेट और एक है आपका इसमें डिग्री, दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। फॉर एग्जांपल आपने कोई भी यूनिवर्सिटी से बीएससी या बीए करी है तो आपको जो लास्ट मार्कशीट होती है उसमें फुल टोटल मार्क्स लिखे होते हैं, तो वो तो है आपकी मार्कशीट। जो आपको अल्टीमेटली डिग्री मिलती है वो है आपकी डिग्री जिसको आपने उस कॉलम में फिल करना है। दूसरा, आप मान लीजिए आपने टेंथ क्लास की है हरियाणा बोर्ड से, तो उसका जो पूरा प्रॉपर मार्कशीट है वही आपका सर्टिफिकेट है, वही आपकी डिग्री भी है, तो उसमें आप दोनों डॉक्यूमेंट्स सेम ही फिल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपने ट्वेल्थ सीबीएसई से करी है या टेंथ सीबीएसई से करी है तो उसमें एक तो आपको मार्कशीट मिलती थी, दूसरा आपको मिलता है पासिंग सर्टिफिकेट, तो दोनों ही आपके पास होने चाहिए और आपने दोनों को अलग अलग फिल करना है। तो ये हम देख लेंगे। फिर बात आती है फोटो, सिग्नेचर और हरियाणा के डोमिसाइल सर्टिफिकेट की। जो फोटो आपने अपलोड करनी है उस फोटो में आपने ध्यान रखना है कि ये तो रहेगी आपकी फोटो और नीचे रहेंगे आपके इसमें सिग्नेचर। तो ये बेसिकली क्या है, आपकी photo duly signed by the candidate, आपने इस तरीके से इसको अपलोड करना है। ऊपर फोटो रहे, नीचे आपके सिग्नेचर रहे। आप दोनों को पेंट में जाकर आ, मतलब एडिट कर सकते हैं और फोटो के नीचे सिग्नेचर लगा सकते हैं। उसको आप फिल कीजिए। फिर है सिग्नेचर जो आपने इसके ऊपर यूज़ किया है ये फोटो को, सेम फोटो आप यहाँ पर भी अपलोड कर सकते हैं। दूसरा, हरियाणा का डोमिसाइल सर्टिफिकेट, जैसा कि मैंने बताया कि पीपीपी आईडी मांगी हुई थी शुरुआत में, वो आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए और डोमिसाइल भी आपके पास होना चाहिए। दोनों में फ़र्क क्या था वो हम लोगों ने देख लिया था। दोनों सर्टिफिकेट आपके पास हो अगर आपने हरियाणा के इस फॉर्म को फिल करने के बाद हरियाणा के इन सभी पोस्ट के लिए रिजर्वेशन का बेनिफिट लेना है तो, otherwise you will be counted as general category. तो इसका ध्यान रखेंगे। लास्ट में आपने डिक्लेरेशन करनी है कि आपने जो भी स्पेसिफिकेशंस, जो भी डिटेल्स भरी हैं अपने बारे में वो बिल्कुल ट्रू हैं और जो भी सर्टिफिकेट्स आपसे मांगे जाएंगे इंटरव्यू के बाद या इंटरव्यू से पहले उनको आप ऑलरेडी प्रोसेस करते हैं जब आप ये फॉर्म फिल कर रहे हैं। इसके बाद आएगा आपका फीस का, और आपने वो फीस फिल करनी है। द डिपेंड्स है कि जो मेल है उनके लिए थाउजेंड रुपीज़ है, फीमेल्स के लिए टू फिफ्टी रुपीज़ है, तो उसको आप फिल कीजिए ऑनलाइन ही। उसके बाद अपने उस पूरी एप्लीकेशन का प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा ताकि फ्यूचर रेफरेंसेस के लिए आपके पास एक एविडेंस रहे कि रजिस्ट्रेशन आईडी क्या थी, पासवर्ड क्या था। इस लॉगिन आईडी पासवर्ड को भी आप लिख लीजिएगा कहीं पर, ताकि जब रिजल्ट आए तो आपको पता हो कि रोल नंबर क्या है। एडमिट कार्ड जब आएंगे तब आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करने होंगे, जिसके लिए ऑलरेडी लॉगिन आईडी और पासवर्ड आपसे मांगे जाएंगे, तो उसका आप ध्यान रखना थोड़ा सा।
फिर कुछ चीज़ें इसमें ध्यान रखने वाली, फॉर एग्जांपल जैसे मैंने आपको बताया कि अभी डोमिसाइल सर्टिफिकेट अलग है, पीपीपी आईडी अलग है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट जो है वो बेसिकली दिखता है इस तरीके का, जिसमें ये जो ग्रामीण एरियाज में रहने वाले लोग हैं वो तो पटवारी से जो है ये अपना सर्टिफिकेट बनवा लेते हैं, और जो लोग शहरों में रहते हैं, जो नगर निगम के अंडर आते हैं, वो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के जो मेयर हैं उनसे वो चीज़ें सर्टिफिकेट जो है बनवा सकते हैं। तो ये है आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट जो पर्टिकुलर इंडिविजुअल का है। पीपीपी आईडी है आपकी पूरी फैमिली के, तो दो अलग अलग डॉक्यूमेंट्स हैं, दोनों अलग अलग तरीके से बनते हैं। तो एक तो ये ध्यान रखेंगे। दूसरा इसमें है कि सर्टिफिकेट की इशू डेट क्या है। फॉर एग्जाम्पल कोई भी सर्टिफिकेट हो आपका, चाहे आपका बर्थ सर्टिफिकेट है, चाहे आपकी categories S C, B C A, B C B, E W S, ex serviceman, disabled ex serviceman, P W B D, ये जितने भी सर्टिफिकेट्स हैं आपके, ये सारे इशू होने चाहिए during the year 2022-2023 as per the latest notification. तो जो पुराने आपके सर्टिफिकेट्स हैं उनको आपको दोबारा से री इशू करवाना होगा और वो इसी साल में इशू आपने करवाने होंगे। ये स्पेशली है for B C A, B C B, E W S और डी एस एम के लिए, ठीक। तो इसमें एस सी एस टी को हम इंक्लूड नहीं कर रहे हैं, हम इसमें जो पी डब्ल्यू बी डी है उनको भी इंक्लूड नहीं कर रहे हैं। ये स्पेशली आपके कास्ट सर्टिफिकेट जिनको हम बोलते हैं, ये उनके लिए है स्पेशली, जो कि इसी साल में आपके वो री इशू होने चाहिए। दूसरा, अगर आप देखें ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट के लिए, तो ई डब्ल्यू एस के लिए जो है रुपीज़ सिक्स लाख पर एनम की जो लिमिट है वो रखी गई हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा। सेंटर का एक ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट बनता है, एक हरियाणा का बनता है। सेंटर वाला जो सर्टिफिकेट रहेगा उसमें इनकम है आपकी एट लाख पर एनम से नीचे अगर वो है तो, हरियाणा में है सिक्स लाख। तो सर्टिफिकेट दोनों अलग अलग हैं। इस बार भी बहुत सारे इश्यूज फेस किए हैं बच्चों ने कि जब ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट मांगा गया था उन्होंने सेंटर वाला अपलोड कर दिया था। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि ई डब्ल्यू एस ऑफ हरियाणा का सर्टिफिकेट जो है वही आपने अपलोड करना है, ताकि फ्यूचर में इंटरव्यूज़ के टाइम पर आपको कोई भी डिफिकल्टी फेस ना करनी पड़े। तो ये आप ध्यान रखना, ई डब्ल्यू एस ऑफ हरियाणा ही आपने अपलोड करना है। फिर बात आती है रिजर्वेशन की। जैसे हमने देखा कि कोई भी ऐसा पर्सन जो कि हरियाणा में रहता है, उसके पास हरियाणा का डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, तो वो तो रिजर्वेशन के अंडर एलिजिबल है, लेकिन कोई और अदर पर्सन जो कि हरियाणा के हरियाणा स्टेट में नहीं रहता है, उसके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट नहीं है, वो पंजाब से हैं, यूपी से हैं, हरियाणा राजस्थान से हैं, तो वो सिर्फ और सिर्फ जनरल जनरल कैटेगरी के अंडर ही जो सीट्स हैं उनके थ्रू फाइट कर सकते हैं। तो ये भी आपने ध्यान रखना है कि जो और स्टेट्स के लोग हैं वो सिर्फ और सिर्फ जनरल कैटेगरीज के लिए ही एलिजिबल हैं। दूसरा, वो विमेन जो कि रिजर्वेशन सीक कर रहे हैं S C, B C A, B C B category के तहत, उनको वो सर्टिफिकेट अपलोड करना है जो पेरेंटल साइड, फादर साइड की तरफ से एक अथॉरिटी के द्वारा इशू किया गया होगा, ना कि जिसमें नाम है जो कि हस्बैंड साइड की तरफ से इशू किया गया है कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के द्वारा, या फिर जिसमें सिर्फ हस्बैंड का नाम है या फिर दोनों का ही नाम है, ये सर्टिफिकेट्स जो है मान्य नहीं होंगे। तो इसका भी आप ध्यान रखना कि जो भी कास्ट सर्टिफिकेट आप, आप अपलोड कर रहे हैं तो वो आपका पेरेंटल साइड वाला हो, जिसमें स्पेशली S C, B C A और बी सी बी कैटेगरीज की हम बात कर रहे हैं। एक तो ये, फिर बात आती है वो एम्प्लॉयज़ जो कि हरियाणा गवर्नमेंट के अंडर काम करते हैं ऑन रेगुलर बेसिस, जो एडहॉक बेसिस पर हैं, जो वर्क वेजेस के, डेली वेजेस के ऊपर हैं, वो उनको भी मिली हुई एज, एज रिलैक्सेशन। बहुत सारे बच्चों का ये भी डाउट था कि अगर हम ऑलरेडी हरियाणा के किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में काम करते हैं तो क्या हमारे लिए कोई रिलैक्सेशन ऑफ एज है? तो आंसर इज यस. अगर हम देखें कि कोई भी ऐसा इंडिविजुअल जो कि हरियाणा गवर्नमेंट के अंडर काम करता है या फिर हाई कोर्ट के अंडर या फिर और कोई सबॉर्डिनेट कोर्ट, फॉर एग्जांपल अंबाला का कोई कोर्ट है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, पानीपत का कोई डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, तो अगर उनमें भी अगर आप काम करते हैं और आपको काम करते हुए चार साल कम से कम हो गए हैं, excluding your ad hoc basis वाला पीरियड, जो प्रोविजनल प्रोविजनल जो पीरियड है आपकी जॉब का, उसको हटाने के बाद अगर आपको चार साल हो गए हैं काम करते हुए, तो फिर आपको 45 इयर्स तक की एज रिलैक्सेशन दे दी जाएगी। मतलब 45 इयर्स एज तक आप हो तब, अदरवाइज क्या है 42 इयर्स है, तो आपको तीन साल की रिलैक्सेशन दी हुई है, है ना। और आपको थ्री चांसेस ही मैक्सिमम मिलेंगे आफ्टर 42 इयर्स। ऐसा ना हो कि 42 इयर्स के बाद चार बार फॉर्म निकला, आपने चारों बार फिल कर दिया, तो ऐसा नहीं है, सिर्फ तीन बार ही अटेम्प्ट्स हैं आपके 42 इयर्स के बाद, और 45 इयर्स है आपकी अपर एज लिमिट अगर आप हरियाणा के रेगुलर एम्प्लॉयज हैं तो इसका ध्यान रखिएगा। फिर आती है एनओसी की बात कि अगर आप हरियाणा गवर्नमेंट के अंडर काम कर रहे हैं और अगर आपने गवर्नमेंट के साथ कोई भी बॉन्ड को साइन नहीं किया हुआ है तो बस आपको अपने डिपार्टमेंट को बताना है कि मैं ये फॉर्म फिल कर रहा हूँ या फॉर्म फिल कर रही हूँ। कोई भी आपको एनओसी नहीं चाहिए है, which means no objection certificate, but self declaration is important. दूसरा, अगर आपने हरियाणा गवर्नमेंट के साथ कोई भी बॉन्ड को साइन किया हुआ है तो फिर आपके जो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट है वो उनसे आपको एनओसी लेनी होगी और वो आपको अपलोड करनी होगी, और जिससे पता लगता है कि आपने अपने डिपार्टमेंट को सूचित किया हुआ है कि आप ये फॉर्म फिल कर रहे हैं। तो एक तो ये चीज़, तो बॉन्ड अगर साइन किया हुआ है तो उसके लिए अलग स्पेसिफिकेशंस हैं, और अगर बॉन्ड साइन नहीं किया हुआ है तो उसके लिए अलग स्पेसिफिकेशंस हैं, तो इसका हम ध्यान रखेंगे। फिर बात आती है कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस की। अगर आप कोई भी अभी डिग्री कर रहे हैं और आप उसके लास्ट सेम में हैं जिसका रिजल्ट 12 मार्च तक नहीं आता है तो आप एलिजिबल एजुकेशनली नहीं होंगे, क्योंकि 12 मार्च इसके जो लास्ट डेट है फॉर्म को फिल करने की, उसके दौरान उस उस डेट तक आपके पास आपके जो लास्ट मार्कशीट है, जो डिग्री है, वो आपके पास होनी चाहिए। आपका लास्ट पेपर हो जाना चाहिए, आपके जो मार्कशीट है वो आ जानी चाहिए। डिग्री बाद में आती है वो अलग चीज़ है, बट लास्ट मार्कशीट जो है, जो अल्टीमेट रिजल्ट है, वो तो आपका उस टाइम तक आ जाना चाहिए। तो कोई भी अगर पर्सन अभी लास्ट सेम में है जिसका रिजल्ट 12 मार्च तक नहीं आ रहा है तो वो इस फॉर्म को फिल नहीं कर सकता। आगे लेटर स्टेजेस में थोड़ा सा दिक्कत फेस हो सकती है फिर। तो ये सारी बातों का आप ध्यान रखिए। फिर हम बात करते हैं अगेन ई डब्ल्यू एस की, हमने देख ही लिया है कि 2022-23 के लिए वो एलिजिबल होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल EWS सर्टिफिकेट जो है हर साल के लिए बनता है, तो अगर आपका 2021-22 का वो ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है तो वो इसमें काम नहीं आएगा। स्पेशली स्पेशली आपने 2022-23 का जो फाइनेंशियल ईयर है उस तक ये वैलिड रहता है ये, और वही आपने अपलोड भी करना है। अदरवाइज इंटरव्यू के टाइम पर जितने भी सर्टिफिकेट्स आपने अपलोड करे हैं अगर उनमें कोई भी दिक्कत आती है तो फिर आपकी जो एलिजिबिलिटी है वो खारिज कर दी जाती है। तो ई डब्ल्यू एस का सिर्फ और सिर्फ 2022-23 के लिए ही वैलिड हो, वही सर्टिफिकेट आपने अपलोड करना है और उसमें मिनिमम जो मैक्सिमम इनकम जो है वो आपकी 6 लाख रुपीज़ होनी चाहिए। तो इसका हम लोगों ने देख ही लिया। तो ये कुछ चीज़ें हैं। इसके आगे हमने ई एस एम की बात ही कर ली है कि अगर कोई भी एक्स सर्विस मैन है जो कि अपने अपने लिए इस सर्टिफिकेट को यूज़ नहीं करना चाहते हैं, अपने बच्चों को देना चाहते हैं, तो अप टू वन चाइल्ड जो है वो पर्सन अपने जो रिजर्वेशन के बेनिफिट्स हैं वो उनको दे सकता है। तो ये भी बात आप ध्यान रखिएगा कि ई एस एम सर्टिफिकेट आप या तो खुद यूज़ कर सकते हैं या फिर आपके अलावा जो आपका कोई भी बच्चा है वो यूज़ कर सकता है, चाहे वो गर्ल है चाहे वो सन है। तो, तो ये ध्यान रखेंगे ये सारी चीज़ें। और इसके अलावा अगर आपको कोई भी इशू फेस होता है ड्यूरिंग फिलिंग दी फॉर्म, कोई भी कि इसमें क्या भरना है, इसमें डोमिसाइल सर्टिफिकेट है या पीपीपी आईडी है, इसके अलावा अगर आपको लगता है कि आपको कोई इशू फेस हो रहा है, फॉर एग्जांपल आपको नहीं पता लग रहा है कि आपने इसमें क्या फिल करना है, तो आप हम लोगों से कांटेक्ट कर सकते हैं और कोई भी इशू आएगा तो प्लीज़ हमें बताइएगा। Thank you so much.